वो जिंदगी ही क्या जिसमें देश भक्ती ना हो और वो मौत ही क्या जो तिरंगे में लिप्टी ना हो इनी पंक्तियों के साथ आज की इस देश भक्ती के विडियो की सुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं देश भक्ती पर कुछ मेसेज और सायरिया लेकिन सबसे पहले हम नमन करते हैं भारत के उन वीरों को जिनों ने अपने खून को पचीने की तरह बहा दिया और 15 अगस्त 1947 का वो दिन आया जब भारत आजाद होई गया ये एक दिन की महनत नहीं थी इसके लिए कई साल लगे 1857 में मंगल पांडे ने क्रांती की और उसी के बाद से अंग्रेजो के विरूद भारत में क्रांतिया सुरू ही और 15 अगस्त 1947 को भारत को आजादी मिल ही गई अब कुछ सायरी आपके सामने पेस करना चाहूँगा देसलामी इस तरंगे को जिस्ते तेरी सान है सर हमेशा उचा रखना इसका जब तक दिल में जान है आन देस की सान देस की देस की हम संतान है तीन रंगों से रंगा तिरंगा अपनी यही परचान है वतन पर जो फिदा होगा अमर हर वो नोजवान होगा रहेगी जब तक दुनिया ये अफसाना उसका बयान होगा कुछ नसा तिरंगे की आनका कुछ नसा मातर भूमी की सानका हम लहराएंगे हर जगा ये तिरंगा नसा ये हिंदुस्तान के समान का अब तक जिसका खून ना खोला वो खून नहीं पानी है जो देश के काम न आए वो बेकार जवानी है संसकार संसकर्ती और सान मिले ऐसे हिंदु मुस्लिम और हिंदुस्तान मिले रहे हम सब ऐसे मिल जुल कर जैसे मंदिर में अल्ला और मस्जिद में भगवान मिले फना होने की जाज़त ली नहीं जाती फना होने की जाजत ली नहीं जाती ये वतन की महबत है जनाब पूछ कर की नहीं जाती सरफरोसी की समा दिल में जलालूं तो क्या होगा सारा लहू अगर सरहदों पर बहादूं तो क्या होगा भारत की फिजाओ को सदायाद रहूंगा आजाद था आजाद हूं और आजाद रहूंगा सहीतों के त्याग को हम बदनाम नहीं होने देंगे भारत की इस आजादी की कभी साम नहीं होने देंगे लड़े थे देश की खातिर और सईध होकर अमर हुए उनकी याद में अजादी मना कर आज का दिन सजाना है भारत का वीर जवान हुमे ना हिंदू ना मुसल्मान हुमे चक्मों से भरा सीना है मगर दुस्मन के लिए चटान हुमे भारत का वीर जवान हुमे कभी ठंड में ठिटूर कर देख लेना कभी तबती धूप में जल के देख लेना कैसे होती है इवाजत मुलक की कभी सरहत पर चल कर देख लेना सुन्दर है जग में सबसे नाम भी न्यारा है जहां जाती भासा से बढ़कर देश प्रेम की धारा है निश्चल पावन प्रेम पूरण वो भारत देश हमारा है दिल हमारे एक है एक ही हमारी जान हिंदुस्तान हमारा है हम है इसकी सान जान लुटा देंगे वतन पे हो जाएंगे कुर्बान इसलिए हम कहते हैं मेरा भारत महार जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रस्थार नहीं वहर्दे नहीं है पत्थर जिसमें सवदेश का प्यार नहीं आजादी की कभी साम ना होने देंगे सहीदों की कुर्बानी बदनाम ना होने देंगे बची है लहू की एक बूंद बीरगों में तब तक भारत माता का आचल निलाम ना होने देंगे ये बात हवाओ को बताए रखना रोसनी होगी चिरागों को जलाए रखना लहू देखर जिसकी हिबाज़त हमने की ऐसे तिरंगे को सदा दिल में बसाए रखना इस परकार से कुछ सायरिया कुछ मेसेज थे जो आप अपने दोस्तों को बेज सकते हैं अब आप सोच रहे होंगे ये सायरिया और मेसेज दो सरफ और सरफ हमने बॉल के बताए आप इने मेसेज के रूप में कैसे बेज सकते हैं ये सवाल तो आपके दिमाग में आ रहा होगा ऐसे में कमेंट बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा लिंक पर जाएए आपको ये सारी की सारी साइडिया वहाँ पर देखने को मिलेगी वहाँ से आप इन सभी साइडियों को कॉपी कर सकते हैं और अपने दोस्तों को पेश सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक अवस्य करेगा और साथ ही ऐसे वीडियो इस टेकने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजेगा फिर मिलते हैं आप सब्सक्राइब वीडियो में और किसी अन्य वीडियो के साथ तब तक लिए धन्यवाद